तो भाई अब अगली बड़ी खबर चीन से है, जहाँ चीन में Communist Party की 20वीं कांग्रेस में xi Jinping को तीसरी बार चुन लिया गया है। वहीं ताजपोशी के बीच एक बड़ा ड्रामा हुआ, जहाँ चीन के पूर्व राष्ट्रपति है जिनताओ को पार्टी कांग्रेस में बीच से उठाकर बाहर कर दिया गया।
जबरन उठाकर बाहर कर दिया गया। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, xi Jinping के धुर विरोधी रहे हैं प्रधानमंत्री ली केकियांग को सेंट्रल कमेटी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। आपको बता दें जिस तरीके से ताजपोशी के बीच में एक बड़ा ड्रामा हुआ और इसी ड्रामे के बीच ये सब बवाल भी हुआ है। दरअसल चीन की Communist Party की 20वीं कांग्रेस में xi Jinping के तीसरी बार ताजपोशी चल रही थी, लेकिन इन सब के बीच ये ड्रामा सामने आया कि चीन के पूर्व राष्ट्रपति hu Jintao को पार्टी कांग्रेस के बीच से जबरन उठा दिया गया।
ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और इसको समझिए, देखिए किस तरीके से चीन के पूर्व राष्ट्रपति hu Jintao जो बैठक चल रही थी CCP की, उसमें भरी बैठक से उनको उठा दिया जाता है। उसके बाद वो उठते हैं और xi Jinping को कुछ कहते हैं। देखिए पहले उनके पास एक सुरक्षाकर्मी जो है उनका संभवतः वो आता है और वो उनके कान में कुछ बोलता है। इसके बाद hu Jintao वहां से खड़े होते हैं और जाते वक्त वो xi Jinping के पास एक मिनट रुककर कुछ बोलते हैं और उसके बाद xi Jinping उस चीज को बिना उनकी तरफ देखते देखे हुए सर हिला के जवाब देते हैं और फिर आगे बढ़ते हुए वो चीन के जो प्रधानमंत्री है उनके कंधे पर हाथ रखते हुए निकल जाते हैं। तो ये देखिए तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से जो चीन के पूर्व राष्ट्रपति hu Jintao हैं उन्हें CCP की बीच बैठक से भरी सभा से उठा दिया गया और धुर विरोधी भी माने जाते हैं hu Jintao Xi Jinping के। और ये तीसरी बार मौका था ताजपोशी का xi Jinping का। आपको बताया कि CCP की बैठक इस वक्त चीन की राजधानी बीजिंग में जारी है, जहाँ 9000 से अधिक CCP के प्रतिनिधि इस बैठक में हिस्सा ले रहे हैं।
तो देखिए ये पूरा जो ड्रामा आप देख रहे हैं ये चीन में हुआ है ये ड्रामा, और ये पूरा ड्रामा उस वक्त हुआ जब चीन में Communist Party की 20वीं कांग्रेस में xi Jinping की तीसरी बार ताजपोशी चल रही थी। इन सब के बीच ये बड़ा ड्रामा देखने को मिला है। तस्वीरें आपके सामने Zee Hindustan आपको दिखा रहा है। चीन के पूर्व राष्ट्रपति हैं hu Jintao को पार्टी के बीच से ही जबरन उठा दिया गया, बाहर का रास्ता उन्हें दिखा दिया गया। हालांकि इस बीच देखिए किस तरीके से लोग उन्हें देखते हुए नजर आए। आप देख सकते हैं xi Jinping के धुर विरोधी रहे हैं प्रधानमंत्री, आपको बता दें, और सेंट्रल कमेटी से उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया गया। इस वक्त एक खबर सामने आ रही है चीन से, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। ये बड़ा ड्रामा हुआ है और इन सब ड्रामे के बीच किस तरीके से चीन के पूर्व राष्ट्रपति को बाहर का रास्ता दिखाया गया।
तो तस्वीरें Zee Hindustan आपको लगातार दिखा रहा है किस तरीके से चीन में, चीन की राजधानी बीजिंग में CCP की ये बैठक चल रही थी और CCP की इस बैठक में चीन के तमाम जो Communist Party के बड़े नेता हैं वो मौजूद होते हैं और उसी प्रोटोकॉल के तहत चीन के पूर्व राष्ट्रपति भी इस बैठक में मौजूद थे और चीन के पूर्व राष्ट्रपति hu jintao की सीट चीन के वर्तमान राष्ट्रपति xi jinping के बिल्कुल बगल में थी, लेकिन अचानक से वहां पर hu jintao के सुरक्षाकर्मी संभवतः ये नजर आ रहे हैं, वो आते हैं और वो कुछ उनके कान में बोलते हैं और फिर hu jintao को सहारा देकर वहां से खड़ा किया जाता है, उन्हें बाहर की तरफ इशारा किया जाता है कि रास्ता उधर है। देखिए किस तरीके से हाथ से इशारा भी किया गया और उसके बाद hu jintao किसी की मदद, जो उनके पास में सुरक्षाकर्मी मौजूद था उसकी मदद से खड़ा होते हैं और उसके बाद वो xi Jinping को कुछ बोलते हुए आगे निकल जाते हैं। इस दौरान xi Jinping ना उन्हें ग्रीट करते हैं, ना किसी भी तरीके से xi Jinping जो है वो खड़े भी होते हैं कि एक पूर्व राष्ट्रपति जो है अगर वो सभा से जा रहा है तो वहां पर सम्मान स्वरूप ही वो खड़े हो जाएं। इस दौरान चीन के प्रधानमंत्री भी वहीं उसके xi Jinping के बिल्कुल बगल में मौजूद रहते हैं और चीन के प्रधानमंत्री के कंधे पर हाथ रखते हुए hu jintao आगे निकल जाते हैं। तो दरअसल ये कहानी है, ये ड्रामा है चीन में राष्ट्रपति xi Jinping की तीसरी बार होने वाली ताजपोशी से पहले की। लगभग लगभग ये तय है, चुन ही लिया गया है, समझ लीजिए कि अगले राष्ट्रपति भी xi Jinping ही होंगे। और इस दौरान xi Jinping अब अपने तमाम विरोधियों को ठिकाने लगाते हुए नजर आ रहे हैं और उसकी तस्वीरें सार्वजनिक तब हो गई जब CCP की इस बड़ी बैठक से hu jintao को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया।
तो देखिए, तीसरी बार xi Jinping सत्ता हाथ में लेने को तैयार है, लेकिन इन सब के बीच किस तरीके से ताजपोशी के बीच में ही ये सब ड्रामा हो जाता है, ये तस्वीर आपके सामने है। इन सब ड्रामे के बीच चीन के जो पूर्व राष्ट्रपति है उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया और कहा गया कि जबरन, जो जानकारी सामने आ रही है उसके मुताबिक उन्हें जबरन पहले उठाया गया, उसके बाद उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया गया। आपको ये समझ आ रहा होगा किस तरीके से आपस में नोकझोंक भी हो रही है।
और देखिए इन तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं कि आखिर किस तरीके से वहां पर जबरन जो है वो पूर्व राष्ट्रपति को वहां से उठाकर बाहर का रास्ता दिखाया गया। तस्वीरें देखिए हम आपको दिखाते हैं। सबसे फ्रंट रो में बैठे हुए थे पूर्व राष्ट्रपति और जब ये यहाँ पर बैठे हुए थे बीच बैठक में आपको जानकारी दी कि एक जो अफसर है, एक जो अधिकारी है वो यहाँ पर पहुंचता है और फिर उनको ये अनुरोध करता है कि आप यहाँ से उठिए और बाहर जाइए।
उसके बाद की जो तस्वीरें हैं वो लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। यही वो है वो पूर्व राष्ट्रपति जिनको ये बोला गया कि आप इस असेंबली को, कांग्रेस की बैठक को छोड़कर आप बाहर जाइए, और इसी पर अब बवाल मचा हुआ है। सोचिए आप किस तरीके से एक प्रॉपर जो नियम कानून होता है वहां पर आप बैठे हुए हैं, बातें चल रही है, और इस बीच में जब एक अधिकारी पीछे से आकर और ये बोलता है कि आपको इस असेंबली से बाहर होना होगा। जी हाँ, आपको जानकारी दी कि चीन में Communist Party की बीसवीं कांग्रेस में xi jinping की तीसरी बार ताजपोशी के बीच में ये जो पूरा जो ये हंगामा हुआ है उसकी तस्वीरें जो है वो लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए आप बैठे हुए हैं xi jinping, और इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये देखिए किस तरीके से एक अधिकारी, एक अफसर जो है यहाँ पर पहुंचता है। ये फ्रंट रो है और इसी फ्रंट रो, रो, रो पर अगर हम बात करें तो xi jinping के साथ साथ पूर्व राष्ट्रपति जो है वहां पर बैठे हुए हैं। एक अफसर आता है, एक अधिकारी आता है और वो उनसे अनुरोध करता है, कुछ पेपर्स जो है, कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है उसके हाथ में होते हैं और आप देख पा रहे हैं यही वो फाइल है। जब ये अधिकारी यहाँ पर पहुंचता है तो वो इनसे अनुरोध करता है कि आप फिलहाल ये जो असेंबली हो रही है इससे आप बाहर जाइए, और फिर बाहर का रास्ता जो है वो दिखा दिया जाता है। जी हाँ, पूर्व राष्ट्रपति का नाम hu jintao है, जो कि पार्टी कांग्रेस के बीच से जबरन उठाकर उन्हें बाहर का रास्ता जो है वो दिखा दिया गया। तो ये पूरी खबर जो है वो बड़े ही सिलसिलेवार तरीके से हम आप तक पहुंचा रहे हैं। जैसा कि हम इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि तीसरी बार ताजपोशी के बीच में एक बड़ा ड्रामा जो है वो देखने को मिला है और चीन के पूर्व राष्ट्रपति hu jintao को पार्टी कांग्रेस के बीच से जबरन उठाकर बाहर जो है वो कर दिया गया।